अपरा एकादशी का पुण्य राजा महिध्वज को कैसे मिला? भगवान विष्णु के आशीर्वादों से सभी की झोली भरने वाली अचला एकादशी की कथा इस प्रकार है। सनातन धर्म एवं पौराणिक मान्यता के अनुसार प्राचीन काल में महिध्वज नाम का धर्मात्मा राजा रहता था, लेकिन उसका छोटा भाई वज्रध्वज बड़ा ही क्रूर और अधर्मी था। हमेशा अपने बड़े भाई से द्वेष रखता था और इसी कारण एक दिन उसकी हत्या करके जंगली पेपल, पीपल के पेड़ के नीचे दबा दिया। अकाल मृत्यु होने के कारण राजा प्रेतात्मा बनकर उसी पीपल के पेड़ पर रहने लगा। इस पेड़ के नीचे से जो भी गुजरता था, प्रेतात्मा उसी को परेशान करती थी। एक दिन उधर से धौम्य ऋषि निकल रहे थे। अपने तपोबल से ऋषि ने प्रेतात्मा बने राजा के अतीत को पहचान लिया। ऋषि ने प्रेत को पीपल से नीचे उतारा तथा परलोक विद्या का ज्ञान दिया। ऋषि ने खुद राजा को प्रेतात्मा योनि से मुक्ति दिलाने के लिए अचला एकादशी का व्रत किया। अपने व्रत का पुण्य भी राजा को दिया। राजा को प्रेत योनि से मुक्ति मिल गई। राजा ने ऋषि को प्रणाम किया और दिव्य देह धारण करके पुष्पक विमान पर बैठकर स्वर्गलोक को चले गए।